हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल आज हम न्यूब बॉर्ण बेबी के यह गलब्स बना रहे हैं यह बहुत ही असान है इनको बहुत ही असानी से हम बनाएंगे यह मैंने क्रोशिय से बनाए है इसे यह मैंने यहाप फेस में दोरी बांदी है और अगर инструмент डोरी डालना चाहिए तो डाल सकते हैं यह अजिसे आछ में इसमें बॉर्डर बना रखा है यह देखने में ऐसे लगते हैं आप इसको एक लर से भी बना सकते है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने दो तरह के क्रोशिय लिए है एक ये थोड़ा मोटा है 3 mm का और एक 2.5 mm का क्रोशिया है इससे हम उपर का हिस्सा बनाएंगे और जो बारी क्रोशिया है उससे हम बोर्डर बनाएंगे सबसे पहले एक नोट लगा लेंगे और इसके पाद हम फॉर्चेन बनाएंगे यह हमने फॉर्चेन बना ली है आप इसको यहाँ स्लिप स्टिश से बंद कर देंगे यह हमारे बेख छोटा से सरकल बन जाएगा अब हम थ्री चेन बनाएंगे और डबल क्रोशिय बनाएंगे यहाँ पर हम ट्वेलफ डबल क्रोशिय बनाएंगे वीच चेन दो डबल क्रोशिय हमारे पास हो चुके हैं यह बनाएंड़ दो आ चेन परिटोन दो ने तोटी पनाएंग एट, नाइन, टेन, एलेवन, ट्वेल्व, यह हमारे पास ट्वेल्ड डॉबल क्रोशिय हो चुके हैं, अब इसको यहाँ पे बंद कर देंगे, यह हमारे 12 डॉबल क्रोशिय है, अब हम 3 चैन बनाएंगे, और जहां हमने चैन बनाई है, वहीं पे दो बार डॉबल क्रोशिय बनाएंगे, यहीं पे जहां पे हमने चैन बनाई है, हमारे पास पहले 12 डॉबल क्रोशिय थे, अब हम 24 डॉबल क्रोशिय बनाएंगे, हर एक डॉबल क्रोशिय में हम 2 डॉबल क्रोशिय बना लेंगे, और इस रोग को कम्प्लीट करेंगे, यहां पे हम हर एक डॉबल क्रोशिय में 2 डॉबल क्रोशिय बनाएंगे, ऐसे पहले हमने single single double क्रोशिय आ है, है हमारे पास 12 डबल क्रोशिय है उसके बार उसके बाद हम 24 डबल क्रोशिय बनाएंगे 24 और इस रोग को कंप्लेट कर लेंगे यह जीरो से शिक्स मन्त के बेबी के लिए है अगर आप इससे और छोटा बनाना चाहते हैं तो जहां हमने 12 डबल क्रोशिय बनाई हैं वहां 10 और यह रो हम कंप्लेट कर लेते हैं और इसको यहां पर बन कर देंगे अब हम दूसरे कलर का यूज करेंगे एक्स्ट्रा धागा हम काटतेंगे यह हमने नोट लगा ली है ऐसे नोट लगाके अब हम वाइट कलर का यूज करेंगे जहां पर हमने इसको बंद किया था वहीं पर डालेंगे और थ्री चैन बनाएंगे एक डबल क्रोशिय बनाएंगे जहां पर हमने यह चैन बनाई है वहीं पर अब हमें हर एक चैन में एक डबल क्रोशिय बनाना है एक एक ऐसे और यह में कहीं भी दो डबल क्रोशिय नहीं डालने हर एकैन में हम एक Shopify डबल क्रोशिय डालते जाएंगे और इस रो को कम्प्लीट करेंगे है झाल झाल यह रो हमारी यहां पे complete हो चुकी है फिर से हम 3 chain बनाएंगे और जह हमने chain बनाई है वहाँ पे 1 double crochet बनाएंगे और ऐसे ही हमने हर एक chain में 1 double crochet बनाना है इसमें ना तो घटाना है ना बढ़ाना है इसको same to same ऐसे ही बनाना है और ऐसे करते हो हमें 5 row complete करनी है जैसे हमने इस club में की है ऐसे 1,2,3,4,5 यह 5 row हम white से complete कर लेंगे यह 5 row हमने complete कर ली है अब हम इसका border बनाएंगे अब मैंने यह जो बारी करोशिया था 2.5 mm का वो लिया है अब हम यह गाजरी कलर क्यों अटेच करेंगे इसके साथ थ्री चेन बनाएंगे वह जहां हमने चेन बनाई है वहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे सेम इसको ऐसे ही बनाना है हर एक चेन में डबल क्रोशिया बनाना है ऐसे हर एक चेन में एक डबल क्रोशिया बनाना है यह रो हमारी कंप्लीट हो गई है अब हम इसका बोडर बनाएंगे थ्री चेन बनाएंगे और ऐसे इसका बोडर बनेगा एक डबल क्रोशिया बना लेंगे अब हम पीछे से क्रोशिया लाएंगे और ऐसे करके फिर से डबल क्रोशिया बना लेंगे ऐसे करके हम टूरो कंप्लीट करेंगे कि इस कलर कि हमारे पास टोटल थ्री रो हो जाएंगी आए जैसे यह बनाया हमने ऐसे ही थ्री रो कम्प्लेट कर लेंगे और इसमें यह डोरी डालेंगे यह रो हमने कम्प्लेट कर ली है अब हम इसकी डोरी बनाएंगे कर लाद कर दमेंगे कर लो हमने कर दो कर लेंगे कि रो ठीव यह रो रो कि यह सेवन चेन बना के हमने ऐसे सरकल बना लिया है अब जितनी लंबी डोरी आपको चाहिए उतनी चेन बना ले कि इस डोरी को ऐसे डाल लेंगे दो डू डबल क्रोशियां दो छोड़ देंगे दो में डाल लेंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें इसको बनाना बहुत ही असान है अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट करके पूछ सकते हैं ऐसे देखिए बहुत ही असानी से हमारे गलव्स कंप्लीट हो गए हैं आप साइज को कम ज़्यादा जैसे चाहिए बना सकते हैं अगर आप और छोटे बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप 10 डबल क्रोशिया ले उससे ही सारा सई कंप्लेट हो जाएगा अगर आपको बिल्कु छोटे से बनाने है यह देखिए ओके थैंक यू